दोस्तों, Quantum Theory का एक कोर प्रिंसिपल है जिसने पूरी की पूरी science की बुनियादें हिला दी हैं, और वो ये कि quantum ऑब्जेक्ट्स की ड्यूल नेचर होती है, यानी कि ये पार्टिकल्स की प्रॉपर्टीज़ भी रखते हैं, यानी कि मास, चार्ज या एनर्जी, और इसके साथ साथ वेव की प्रॉपर्टीज़ भी रखते हैं, जैसे कि वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी वगैरह। मिसाल के तौर पे Coherence of Light, यानी कि लाइट फील्ड्स पार्टिकल्स में भी होती है, पार्टिकल्स की सूरत में भी ट्रेवल करती है और वेव की सूरत में भी ट्रेवल करती है। जहां रोशनी की किरणें एक दूसरे के ऊपर आ जाएं, यानी कि सुपरपोज कर जाएं, यानी जहां रोशनी की किरण एक के ऊपर एक की सूरत में हो, उसको हम कहते हैं Coherence of Light. बल्ब की रोशनी पार्टिकल्स की सूरत में ट्रेवल करती है, जबकि लेज़र लाइट की रोशनी वेवलेंथ की सूरत में ट्रेवल करती है, इसलिए बहुत दूर तक जाती है क्योंकि वहाँ लाइट फैलने के बजाय एक सिमत में ट्रेवल कर रही होती है। अब इसको मज़ीद डेमो की सूरत में समझते हैं। इस शीशे का गिलास लें और इसमें ऑलिव ऑयल डालें। अब इस ऑलिव ऑयल पर एक लेज़र लाइट, यानी कि वो लाइट जो कि वेवलेंथ की सूरत में ट्रेवल करती है, वो लेज़र लाइट इस तरह डालें कि लाइट का एंगल मशरिक और मगरिब की तरफ का ना हो, यानी कि हॉरिजॉन्टल ना हो, बल्कि वर्टिकल एंगल से इस शीशे में रखे हुए ऑलिव ऑयल पर लेज़र लाइट की रोशनी डालें तो आप देखेंगे कि ऑलिव ऑयल चमकने लग जाएगा। बिना कोई आग दिखाए सिर्फ Quantum Theory के Coherence of Light के प्रिंसिपल पर आपने देखा कि ये ऑलिव ऑयल एक चिराग की सूरत इख्तियार करके रोशनी देने लग गया। अब आते हैं Quran पर, Surah Noor की आयत नंबर 35 पर। अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़, अल्लाह नूर है आसमान और ज़मीन का। इसके नूर की मिसाल ऐसी है जैसे एक ताक हो जिसमें चराग हो, वो चराग एक फानूस में है, वो फानूस गोया मोती की तरह चमकता हुआ सितारा है जो जैतून के बरकत वाले दरख्त से रोशन होता है, जो ना मशरिक का है ना मगरिब का। करीब है कि इसका तेल भड़क उठे, अगरचे आग इसे छू ना पाए। नूर पर नूर है। ये जो नूरुन अला नूर है, यानी नूर के ऊपर नूर, यानी लाइट के ऊपर लाइट, इसको आप सुपरपोज करना कहते हैं। सुपरपोज के माने होते ही वन अपॉन अनदर है, एक के ऊपर एक। और ये नूर पर नूर यानी कि सुपरपोजिशन ऑफ लाइट बुनियाद है Coherence of Light की, और Coherence of Light बुनियाद है Quantum Theory ऑफ फिजिक्स की, जिसको अल्लाह ने 1400 साल पहले Quran में बयान कर दिया। यहाँ एक बात गौर है कि जैतून के तेल की बात क्यों हुई है, क्योंकि ऑलिव ऑयल वो तेल है जो Coherence of Light पैदा करता है। दुनिया का कोई और तेल Coherence of Light पैदा नहीं करता। ये इसलिए कि सिर्फ जैतून का तेल है जो कि जैतून के फल से निकलता है, इस वजह से इसमें क्लोरोफिल फ्लोरेसेंसिस की एबिलिटी होती है, यानी कि रोशनी की किरणों को एब्जॉर्ब करने की एबिलिटी होती है। और जब पौधे रोशनी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो ज़ायद रोशनी को ये वापस करना शुरू कर देते हैं, जिसको न्यून ग्लो कहते हैं, और यही ग्लो हमें लेज़र लाइट की सूरत में फिर नज़र आता है।
यहाँ एक बात और समझ लें कि अगर अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह नूर है आसमान और ज़मीन का, इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह नूर से बना हुआ है। नूर भी अल्लाह ही ने बनाया है। अल्लाह ने अपने वजूद के बारे में तो हमें कुछ नहीं बताया वो क्या है कैसा है। उसने जिस चीज़ को ख़ुद से मुंसलिक कर लिया, अपने आप से मुंसलिक कर लिया, उसने उसको नूर कह दिया। जैसे कि अल्लाह ने अपना इंट्रोडक्शन अपनी सिफ़ात से दिया है, तो अल्लाह की सिफ़ात नूर होंगी आसमान और ज़मीन का। जहाँ भी अल्लाह की सिफ़ात इम्प्लीमेंट हो जाएंगी वहाँ नूर पैदा होना शुरू हो जाएगा। इसी तरीके से अल्लाह ने quran को भी नूर कहा है, जहाँ भी quran इम्प्लीमेंट हो जाएगा वहाँ नूर पैदा होना शुरू हो जाएगा। और वो लोग जो ज़िंदगी अल्लाह की सिफ़ात के मुताबिक गुजारते हैं, quran करीम के मुताबिक गुजारते हैं, इन जन्नती लोगों को भी अल्लाह ने मरने के बाद नूर कह के ही पुकारा है कि उनका नूर उनके आगे आगे दाएं जानिब दौड़ रहा होगा। शुक्रिया।